हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो यार कैसे हैं आप सभी। GTA 5 की एक और धमाकेदार video में आपका स्वागत है। और भैया यह मेरे पास किसका मैसेज आ गया है, जल्दी से इस मैसेज को खोलता हूं और देखता हूं यह किसका मैसेज है। और भैया यह तो मेरे बॉस का मैसेज है यार, वह मुझको बुला रहे हैं, उनको मुझसे कुछ काम है, तो भैया मुझे वहां पर जाना पड़ेगा। तो अभी मैं जल्दी से अपने बॉस के पास चलता हूं और अपने बॉस को परेशानी पूछ लेता हूं, मेरे बॉस को क्या दिक्कत है। तो जल्दी से यार चलता हूं, अपनी गाड़ी को गैराज से निकालता हूं और ये खड़ी है हमारी इधर वाइट कलर की कार, जो गजब की है यार, एकदम से धांसू कार है। और जल्दी से इसके अंदर बैठता हूं यार। और भाई मेरी कार यार मतलब भाई गैराज के अंदर खड़ी की थी मैंने, और गैराज के अंदर से बाहर कैसे मेरी कार यहाँ पर खड़ी है। तो कोई बात नहीं यार, इसको अब लेकर के चलता हूँ अपने बॉस के पास। शायद मैं ही इस गाड़ी को बाहर खड़ा करके भूल गया हूँगा, और इसको बाहर खड़ा करना तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की है भैया। इस सिटी के अंदर बहुत ज़्यादा चोर उचक्के हैं, अगर हमारी गाड़ी को किसी ने चुरा लिया तो हमारे पास और कोई व्हीकल भी नहीं है यार। और भाई अब अपने बॉस के बारे में आप लोगों को बता दूं यार, मेरा बॉस बहुत ही ज़्यादा खड़ूस आदमी है और मुझसे बहुत ही ज़्यादा गलत काम भी करवाता रहता है। तो मैं अपने बॉस का रास्ता देख लेता हूं भैया, इधर से ही हम लोग शॉर्टकट अपने बॉस के पास जाने वाले हैं और देखने वाले हैं हमारा बॉस आज हमको क्या कुछ कहने वाला है और क्या कुछ मिशन भी देगा। तो भैया चलो यार धीरे धीरे चलते हैं। यहाँ पर हमने रोड के कुछ स्ट्रीट साइन भी उखाड़ दिए हैं, मगर इन स्ट्रीट साइन को हमको नहीं उखाड़ना है यार, हमको जाना है अपने बॉस के पास। और जो मैप के अंदर डॉलर वाला साइन, एस वाला साइन दिखाई दे रहा है, वही हमारे बॉस का घर है यार, उसी के पास हमको जाना होगा। तो यार हम लोग गलत डायरेक्शन में जा रहे थे और अभी हम लोग अपने बॉस के पास चलते हैं और देखते हैं यार हमारा बॉस आज हमको क्या मिशन देगा। और भैया हम लोग अपने बॉस के पास आ चुके हैं और यह रहा हमारे बॉस का घर और यहीं पर हमारा बॉस रहता है। तो भैया अपनी गाड़ी को यहीं पर खड़ा कर देते हैं एक साइड में लगा करके। और भाई अब अपनी गाड़ी को थोड़ा आगे ले जाकर खड़ा करेंगे ताकि कोई भी यहाँ से गाड़ी को चुरा ना पाए। और चलो यार अब यहाँ पर उतरकर अपने बॉस के पास चलते हैं। और भाई ये रहा अंदर जाने का रास्ता और जल्दी से चलता हूँ अपने बॉस के पास, यहीं पर मेरा बॉस रहता है और देखता हूँ यार मेरा बॉस क्या कर रहा है। और वह रहा सामने हमारा बॉस। अरे बॉस क्या हाल है। तो यार यहाँ पर फ्रैंकलिन का बॉस फ्रैंकलिन से मिलकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है, मगर फ्रैंकलिन उससे मिलकर इतना खुश दिखाई नहीं दे रहा। और फिर यार उसका बॉस उसको बताता है कि उसको एम्प्लॉय ऑफ the month का अवार्ड भी मिला है, जिसको देखकर यार फ्रैंकलिन एकदम से खुश हो जाता है और फ्रैंकलिन को इस बात के लिए उसका बॉस बधाई भी देता है। और फ्रैंकलिन कहता है कि मुझे यह अवार्ड कैसे मिल सकता है, मैं तो इतना कोई अच्छा काम भी नहीं करता। मगर उसका बॉस उसको बताता है कि तुम्हें तुम्हारे काम के लिए ही यह अवार्ड मिला है। और फ्रैंकलिन एक बहुत ही सीधा बंदा है और उसका दोस्त भी है जिसका नाम है लेमोर। लेमोर एक गुंडा टाइप का इंसान है जो उसको कई कई गलत कामों में फंसाता भी रहता है।
और आज यहाँ पर भी उसका दोस्त आने वाला है और उसका दोस्त यहाँ पर आकर उसको एक गलत काम पे लेकर जाता है, मगर फ्रैंकलिन को इस बात का कुछ भी पता नहीं रहता है। और अभी उसका दोस्त यहाँ पर आ गया है और यही उसको कुछ गलत काम पर ले जाता है। जब उसका बॉस उसको बताता है, लेमोर को बताता है कि उसको एम्प्लॉय ऑफ द मंथ का अवार्ड भी मिला है, तो यार उसकी चेहरे की चमक एकदम देखने लायक रहती है, यानी उसका चेहरा, लेमोर का चेहरा एकदम देखने लायक रहता है। और फिर यार वह उसको फ्रैंकलिन को फंसाने की कोशिश करता है और उसको किसी गलत काम पर लेकर जाता है। तो चलो अब चलते हैं मिशन के ऊपर।
आजा फ्रैंकलिन, तुझको एम्प्लॉय ऑफ द मंथ का अवार्ड तो मिल गया, मगर इस अवार्ड को पाकर इतना खुश मत हो। आजा, हमको एक बहुत ज़रूरी काम करना है, चल वह ज़रूरी काम पहले निपटा लेते हैं। अब आजा जल्दी से।
हाँ लेमोर चल चलते हैं, मगर तुझको पहले बता देता हूँ, मुझसे कुछ भी ऐसा गलत काम करवाने के बारे में सोच भी मत लियो, वरना तुम्हारी ऐसी बैंड बजाऊंगा तुम सोच भी नहीं सकते। और जल्दी से अब रास्ता तो हमको दिख ही रहा है, तो जल्दी से हम लोग चलते हैं उसी लोकेशन पर जहां पर तुम मुझे लेकर जाना चाहते हो। और चल अब निकलते हैं। लेमोर मुझको पहले ही बता दे, तू कुछ गलत काम तो मुझसे अब नहीं करवाने वाला, क्योंकि मैं कोई गलत काम नहीं करूंगा।
अरे फ्रैंकलिन, गाड़ी देख के चला, और मैं तुझसे कुछ भी गलत काम नहीं करवाऊंगा। तू चल तो सही उस जगह पर जहां पर यह लोकेशन हमको लेके जा रही है।
ठीक है लेमोर, मुझे तुझ पर विश्वास है, तू मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त है। तो भाई यह लोकेशन तो हमको यार मैप के अंदर अभी भी बहुत ज़्यादा दूर दिखाई दे रही है। ऐसी उस लोकेशन पर क्या बात है जहां पर तू मुझको लेकर जा रहा है, और यह लोकेशन इतनी दूर क्यों है यार? मतलब यह तो कई किलोमीटर दूर है यार। ओ भाई मतलब बच देखा लेमोर यार पीछे उस बंदे को कैसे बचाया यार हमने। अब भाई किसी को नहीं मारना है, अगर कोई बंदा टपक गया तो भैया पुलिस का कोई भी स्टार हमारे ऊपर लग जाएगा और फिर भाई पुलिस पीछे पड़ जाएगी, तो यार एकदम से काम ख़राब हो जाएगा। और भैया हमारा मिशन भी जहां पर हम लोग जा रहे हैं यह मिशन भी पूरा नहीं हो पाएगा। तो लोकेशन अभी बहुत ही ज़्यादा दूर दिखाई दे रही है, तो चलो अपनी गाड़ी को थोड़ा खींच के लेकर चलते हैं और जल्दी से हम लोग अपनी उस लोकेशन पर पहुंच जाएंगे। तो लोकेशन हमारी अब बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ चुकी है, अब हम लगभग बहुत ही कम नज़दीक रह चुके हैं अपनी लोकेशन के। और भाई मतलब इन गाड़ियों के बीच से गाड़ी को निकालना पड़ेगा, तो भाई मज़ा आ गया इन गाड़ियों के बीच से गाड़ी को निकाल कर। तो यार देखा लेमोर कैसे मैंने गाड़ी को बचाया। और अभी हम लोकेशन पर पहुंचने वाले हैं। तो यार रास्ता थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, मगर इस टेढ़े मेढ़े रास्ते को हम लोग पार कर जाएंगे। और यार इधर से हमको इधर टर्न लेना पड़ेगा, तो इधर हमने टर्न लिया और अब हम लोग लोकेशन के बहुत ही ज़्यादा नज़दीक पहुंच रहे हैं, क्योंकि मैप के अंदर दिखाई दे रहा है कि हम लोग लोकेशन के अंदर कितना नज़दीक आ चुके हैं। और अभी हम लोग पहुंच लेते हैं अपनी लोकेशन पर। और यह आ गई हमारी लोकेशन। और भाई यह तो कोई गुंडे बदमाशों वाला एरिया लग रहा है। लेमोर सही बता दे तो मुझसे क्या करवाना चाहता है, यहाँ पर क्यों लेके आया है। और लोकेशन तो आई गई है और अब गाड़ी को थोड़ा आगे ले लेते हैं।
और भाई यह बिजली का खंबा, मतलब भाई बिजली के खंबे से हमारी गाड़ी टकरा गई। और चलो यार यह डस्टबिन को तोड़कर आगे जाते हैं। डस्टबिन हमने तोड़ डाली है और भाई इधर से हमको लेफ्ट लेना पड़ेगा यार। और चलो यार हम लोग अपनी लोकेशन पर आ गए हैं।
फ्रैंकलिन अब जल्दी से गाड़ी से उतर ले और मेरे पीछे पीछे आजा, जहाँ पर मैं जाता हूँ वहीं पर तुझे आना है और जैसा मैं कहूँगा वैसा ही तुझे करना होगा, ओके?
भाई मतलब ये क्या ज़बरदस्ती है यार तुम्हारी, जैसा तुम कहोगे वैसा ही मुझे करना होगा। तो यार चलो मैं वैसा ही करता हूँ जैसा तुम कहते हो, मगर फिर भी तुम्हें एक बात बताता हूँ, मुझसे कुछ भी गलत काम करवाने के बारे में आज सोच भी मत लियो, क्योंकि तुम्हें बहुत बुरी तरीके से मारूंगा। ओ भाई मतलब ये क्या हो गया यार, यह कौन बंदा था?
अरे फ्रैंकलिन उसके चक्कर में मत पड़, वह कोई पागल आदमी है। और भाई यहाँ पर बिल्कुल शांत रहना, यहाँ पर ज़्यादातर गुंडे बदमाश लोग हैं तो तुम्हें मार डालेंगे अगर तुमने कुछ भी ऐसी कोई गलत हरकत की।
ठीक है लेमोर, मुझे एक बात अभी तक समझ नहीं आ रही है, तुम मुझे इस सुनसान इलाके में लेकर क्यों आए हो? जब यहाँ पर इतने गुंडे बदमाश लोग हैं तो हम यहाँ पर क्यों आए हैं? मुझे इन सवालों के जवाब चाहिए जस्ट अभी के अभी, वरना मैं यहाँ से भाग जाऊँगा।
फ्रैंकलिन थोड़ा शांति रख, तुझे सभी सवालों के जवाब मिलेंगे और अभी देखना यहाँ पर क्या होने वाला है।
ठीक है लेमोर, मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ।
फ्रैंकलिन अब जल्दी से उस सामने वाले गैराज को ओपन कर और फिर देख क्या होता है।
इस गैराज के अंदर क्या है लेमोर जो तुम मुझसे ओपन करवा रहे हो? तो यह गैराज मैंने खोल दिया, इसके अंदर तो कबाड़ भरा पड़ा है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर तो। और तुम कह रहे तो इस गैराज को ओपन करो। ओए कौन हो तुम दोनों और यहाँ पर क्या कर रहे हो और किसकी परमिशन से तुमने यह गैराज ओपन किया?
इसकी परमिशन से हमने गैराज ओपन किया और जो भी हमारे रास्ते में आएगा उसको हम ऐसे ही भून डालेंगे।
अरे लेमोर तुमने ये क्या किया, उस बंदे को क्यों मार डाला? तुम तो कह रहे थे कि यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं होगा, मगर ये क्या किया तुमने?
अरे फ्रैंकलिन मुझे भी नहीं पता था यहाँ पर ऐसा कुछ हो जाएगा। अब गलत सही सोचने का समय नहीं है और पुलिस को फोन अभी बिल्कुल मत करना, तो अपना हथियार निकाल ले और इन सभी को जल्दी से फिनिश करना है।
लेमोर के बच्चे, तूने तो एकदम से बिल्कुल फंसा दिया है। अब इनको मारना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर इनको हमने नहीं मारा तो इनके पास हथियार हैं और यह फिर हमको मार डालेंगे। तो अभी मैं जल्दी से अपना पिस्तौल निकालता हूं और इन सब की बैंड देखो कैसे बजाता हूं। मेरा निशाना बहुत ही पक्का है, तो मैं इन सभी को बहुत जल्दी भून दूंगा। लेमोर तुम देखते रहना, देखो अभी मैं इनको कैसे सबक सिखाता हूँ। और सामने वाले गुंडे को देखो मैं कैसे फोड़ डालता हूँ। बेटा आज तेरी खैर नहीं, आज तुझे मैं जन्नत दिखाऊंगा। आज तेरा पाला पड़ चुका है फ्रैंकलिन से। आज यहाँ पर लेमोर नहीं है तो लेमोर का दोस्त तुझे मारकर चटनी बना देगा तेरी। और देखा मैंने सामने वाले गुंडे को कैसे मार दिया। लेमोर उधर कहाँ जा रहा है तू, सामने से हट जा लेमोर, वरना गोली तेरे को भी लग जाएगी। तो अभी मैं इन सभी को देखो कैसे जल्दी जल्दी से फोड़ डालता हूँ।
और भैया यहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा गुंडे हैं। लेमोर लेमोर अपने सामने देख, सामने एक गुंडा है और छत के ऊपर भी एक गुंडा चढ़ा हुआ है, तो उसको गोली मार लेमोर, मेरी गोलियां खत्म हो रही हैं।
फ्रैंकलिन यह बोल बच्चन का टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी इनको भून डाल और गोलियों से इनको छलनी बना डाल।
अच्छा तो मेरी बातें तुम्हें बोल बच्चन लग रही हैं, अभी तुम्हें अपनी ताकत दिखा देता हूँ। और देखो मतलब अभी दीवार के पास वह गुंडा है यार, मतलब गाड़ी के पीछे छिपा हुआ है, तो उसको मैं कैसे फोड़ डालता हूँ। भैया लेमोर तुम भी उसको गोली मारो और मैं भी उसको गोली मारता हूँ। यार उसने मुझको एक गोली पिला दी है, तो भाई उसको मारना जरूर पड़ेगा। गुंडो आज तुम्हें फ्रैंकलिन की ताकत दिखा देता हूँ। फ्रैंकलिन जितना सीधा तुमको लगता है उतना सीधा नहीं है, फ्रैंकलिन जितना सीधा है उतना ही टेढ़ा भी है। तो यार मुझको तो यहाँ पर गुंडे ने गोली मार दी, तो इस गुंडे को अब मैं नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि इस गुंडे ने मुझको गोली मारी है। तो यार दो गोली इस गुंडे ने मुझको मार दी है, एक बांह पर और एक छाती में, तो इसकी अब बैंड बजा देता हूँ।
फ्रैंकलिन जल्दी से मेरे पीछे आ जा और सामने कुछ गुंडे हैं तो इनको हमको जरूर मारना पड़ेगा, तो जल्दी आ जा।
अभी आता हूँ लेमोर भैया, पहले इस गुंडे की बैंड तो बजा दूं। तो चल लेमोर अब आगे चलते हैं और अब आगे देख लेते हैं आगे कितने गुंडे बचे हुए हैं। तो ऊपर छत के एक बंदा चढ़ रहा है, तो इसको मैं अब जल्दी से भून डालता हूँ। और यह खड़ा है बंदा, और अभी इसको देखो कैसे इसकी खोपड़ी उड़ा देता हूँ मैं। और इसकी खोपड़ी मैंने उड़ा दी है, अब तो मज़ा ही आ गया। अब बता लेमोर और गुंडे कहाँ पर है। तो सामने भी कुछ गुंडे दिख रहे हैं, तो इनको भी मैं जल्दी से फोड़ डालता हूँ। और ऊपर छत के भी एक गुंडा चढ़ा हुआ है, तो भाई वह तो मुझको कई गोली खिला दी उसने यार, मतलब अब तो यार मेरी पावर एकदम से ख़त्म हो गई भैया, इस गुंडे को अब मैं नहीं छोड़ूंगा। और सामने भी एक गुंडा दिख रहा है, तो इसको मैं जल्दी जल्दी से भून डालता हूँ, मेरी गोलियाँ अब ख़त्म ही होने वाली है।
फ्रैंकलिन उस हरे वाली गाड़ी को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, उसके ऊपर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दे और उस गाड़ी के अंदर जितने भी बंदे बैठे हैं उनको ब्लास्ट कर दे।
ठीक है लेमोर भैया, अभी इस गाड़ी को कैसे देखूं मैं ब्लास्ट करता हूं। और मैंने इस गाड़ी के अंदर आग लगा दी है, अब तो सभी गुंडे मर गए होंगे।
फ्रैंकलिन अब वहीं पर खड़ा मत रहे, जल्दी से मेरे पीछे आ जा। एक बाइक वाला हमारा 10 करोड़ का माल लेकर यहाँ से भाग गया है और यह गेट कूदकर जल्दी से बाहर चलते हैं और अपनी गाड़ी के अंदर बैठकर उस बाइक वाले को पकड़ते हैं।
ओके लेमोर तुम जल्दी से गेट कूद कर बाहर जाओ, मैं भी गेट कूद कर अभी बाहर जाता हूँ। तो भाई अब गेट कूद कर बाहर चलता हूँ। और लेमोर कह रहा है कि यार 10 करोड़ का माल लेकर वह गाड़ी वाला भाग गया है, तो जल्दी से मैप के अंदर वह ब्लू डॉट हमको जो दिखाई दे रहा है उस ब्लू डॉट का हमको पीछा करना है। यह ब्लू डॉट ही वह बाइक वाला है और उस बाइक वाले के पास 10 करोड़ का माल है। तो अब अपनी गाड़ी को यहाँ पर खींच के लेकर चलता हूँ और उस बाइक वाले की देखो मैं अभी कैसे बैंड बजाता हूँ और उसको मिनटों सेकंडों में कैसे अभी पकड़ लेता हूँ।
तो वह बाइक वाला तो मैप के अंदर हमको बहुत ही ज़्यादा दूर दिख रहा है।
गाड़ी जल्दी चला फ्रैंकलिन, अगर वह बाइक वाला निकल गया तो भैया एकदम से काम खराब हो जाएगा। और आज उसके पास 10 करोड़ का माल भी है तो मजा आ जाएगा अगर वह बाइक वाला हमको मिल गया।
ठीक है लेमोर भैया, अभी आप देखना मैं गाड़ी को कैसे एकदम हवा में उड़ा देता हूँ, गाड़ी की एकदम से फिरकी बना देता हूँ भैया, फिरकी। अभी देखो गाड़ी को मैं कैसे एकदम से तूफान बना देता हूँ। और भाई बाइक वाला अब बहुत ही नज़दीक दिख रहा है यार, तो जल्दी जल्दी से भैया एक शॉर्टकट मारता हूँ, अभी देखना आप मेरा शॉर्टकट। और भैया अभी यहाँ पर, ओ भाई हट जाओ सामने से, सभी लोग हट जाओ वरना आज कोई भी नहीं बचेगा। आज हमको पकड़ना है भाई बाइक वाला, सामने नहीं आना बिल्कुल भी वरना मारे जाओगे गाड़ी के आगे। अगर जो भी कोई आ गया तो समझो गया। ओ भाई मतलब यार यह बिजली का खंबा भी सामने ही आ गया। और भाई रोड से थोड़ा दूर हट जाओ, यह रोड नहीं है, यह तो कोई फुटपाथ है भैया पैदल चलने की जगह, मगर यहाँ पर फिर भी हम लोग शॉर्टकट रास्ते से आए और यहाँ पर अपनी गाड़ी को लेकर के आए थे। भाई अब सामने कोई नहीं आना। और मैडम जी आप भी सामने से हट जाओ, अगर नहीं हटोगे तो फिर मर जाओगे। तो यार यहाँ पर कुछ लोग मर चुके हैं भाई, जब इनको कह रहे हैं कि सामने से हट जाओ तो हटने का नाम ही नहीं ले रहे। और सामने हमने एक शॉर्टकट मार लिया है, तो अब वह गाड़ी वाला यानी बाइक वाला अब हमको आगे मोड़ पर मिलेगा। तो बाइक वाला हमको यहीं पर मिलने वाला है और उसकी लोकेशन अब नज़दीक दिखा रहा है, वो खड़ा है बाइक वाला और इसको ठोक दिया भाई, मज़ा आ गया।
फ्रैंकलिन अब गाड़ी से उतर ले और उस बाइक को लेकर गैराज पर पहुंच। मैं यह कार लेकर गैराज पर पहुंचता हूं और पुलिस भी हमारे पीछे आ रही है तो थोड़ा देखकर जाना संभल कर।
ओके लेमोर भैया, तो यार इस लेमोर के बच्चे ने तो बड़ा ही दिमाग ख़राब कर दिया था यार। मतलब भाई यह बाइक तो एकदम से झकास बाइक है यार। और यार हरे रंग की बाइक चलाने में यार कितना मज़ा आ रहा है दोस्तों। यार पहली बार आज हम लोग इस सिटी के अंदर चला रहे हैं बाइक, और भाई इस बाइक को चलाने में तो मज़ा ही आ गया, एकदम से कतई जहर चल रही है बाइक। और भैया इसका कंट्रोल भी एकदम से कमाल का है भैया यार, मतलब मज़ा आ गया भाई। यह लेमोर का बच्चा यार हमसे पता नहीं आज क्या कुछ करवा दिया इसने। और भाई पुलिस के यह जो दो स्टार हमारे ऊपर लगे हुए हैं, जब तक यह पुलिस के स्टार नहीं हट जाते तब तक हम लोग गैराज पर नहीं पहुंच सकते और हमारा मिशन भी तब तक पास नहीं हो सकता। तो पहले यह पुलिस के दो स्टार हम लोग हटा देते हैं और चलो यार इस लोकेशन से थोड़ा दूर भाग कर चलते हैं। और पुलिस के यह स्टार जब हट जाएंगे तो फिर भैया हम लोग चलेंगे गैराज पर और अपने इस मिशन को कर देंगे पूरा। तो भाई मज़ा आ गया इस मिशन को करने पर भी दोस्तों। तो आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो में आप लोगों को कुछ भी अच्छा लगा है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और भैया पुलिस के अब स्टार हमारे ऊपर से हट चुके हैं, अब हम बन चुके हैं वाइट कॉलर आदमी, यानी बिल्कुल सफ़ेद पोशाक वाला आदमी। तो चलो यार अब चलते हैं भैया गैराज के पास, और गैराज के अंदर इस बाइक को हम लोग लेमोर हमको वहीं पर मिलने वाला है शायद। और देखते हैं यार इन डिग्गियों के अंदर हमारा 10 करोड़ का माल है, तो मज़ा आ जाएगा भैया। 5 करोड़ लेमोर के और 5 करोड़ हमारे। और देखते हैं यार 5 करोड़ हम लोग कैसे खर्च करेंगे इस सिटी के अंदर।
या अगर हमको पाँच करोड़ मिल गए तो यार हम लोग अपने लिए एक नया घर और एक चमचमाती हुई गाड़ी खरीदेंगे और भाई मज़ा आ जाएगा। और अभी हम लोग पहुंच लेते हैं सबसे पहले तो लेमोर के पास, और इधर से ही लेमोर के गैराज का रास्ता जाता है। तो यार लेमोर भी बहुत ही ज़्यादा एकदम से बकवास आदमी है, उसने हमको बना दिया आज एकदम से क्रिमिनल। भैया हम लोग एकदम से सीधे साधे बंदे और उसने यार एकदम से पता नहीं यार हमसे कैसे कैसे गलत काम करवाए। और भैया बहुत से गुंडों को यार उसने हम हमारे हाथ तो यहाँ पर मरवा भी दिया। तो भाई चलो अब तो गुंडे बन, अब हम लोग जल्दी से पहुँच लेते हैं लेमोर के पास। और लेमोर की लोकेशन इधर से ही हमको यार राइट लेना पड़ेगा, तो इधर ही हम लोग चलते हैं राइट लेकर के। और लेमोर की लोकेशन अब बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ चुकी है। दोस्तों पुलिस के यह स्टार हटाने के चक्कर में हम लोग सिटी से बहुत ही ज़्यादा बाहर पहुंच चुके थे, तो इसलिए हमको आने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा है। और यार अभी लेमोर की लोकेशन हमारे घर के पास ही दिखा रहा है, यानी हमारे घर के पास ही लेमोर का वह गैराज है जिसके अंदर हमको जाना होगा अभी। तो चलो यार जल्दी से इसको खींच कर लेकर चलते हैं। भैया बाइक तो एकदम से झकास बाइक है, इस बाइक की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है यार, चलने में एकदम से ज़बरदस्त है। और भैया चलो वहीं पर चलकर इसकी पेटियां भी खोलेंगे। आज इसकी पेटियों के अंदर हमको क्या मिलेगा, दस करोड़ मिलेंगे या कुछ और मिलेगा, तो वह तो लेमोर ही जानता है यार। लेमोर का कहना था कि इस पेटियों के अंदर दस करोड़ है। और जल्दी से भाई इधर से ही हम लोगों को टर्न लेना पड़ेगा। और लेमोर की लोकेशन अब बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ चुकी है, तो चलो यार इधर से ही येलो डॉट के पास चलते हैं। येलो डॉट ही हमारे गैराज की लोकेशन है जिसके अंदर लेमोर बैठा हुआ है। तो भैया अब लोकेशन पास में ही आ चुकी है, तो चलो यार इधर से ही हम लोगों को लेना होगा राइट टर्न। और भाई मतलब क्या झकास चलाई बाइक यार, देखो भाई टकराने से बिल्कुल एकदम से बाल बाल बचे। और अब तो बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ चुके हैं, तो चलो यार अब चलते हैं थोड़ा धीरे धीरे, किसी को साथ हमको टकराना नहीं, वरना पुलिस का अगर कोई और लफड़ा हो गया तो फिर यार एकदम से पुलिस का स्टार लग जाएगा और फिर हमको यहाँ से भागना पड़ेगा और फिर हम लोग गैराज के पास भी नहीं आ पाएंगे और बहुत ही ज़्यादा दूर आ पाएंगे। और यार गैराज किधर है, तो भैया गैराज इधर है लेमोर का, और वह रहा सामने लेमोर का गैराज। तो जल्दी से इस गाड़ी को लेकर के चलते हैं लेमोर के गैराज में। और ये आ चुके हैं हम लोग गैराज में, तो मज़ा आ गया भैया।
अरे आ गया फ्रैंकलिन, चल जल्दी से इस बाइक को मेरे हवाले कर दे। इस बाइक पर और इसके माल पर सिर्फ मेरा हक है, तेरा कोई हक नहीं है।
ये क्या बकवास कर रहा है तू? तूने मुझे गुंडा बनाया और अब कह रहा है कि इन दस करोड़ पर सिर्फ तेरा हक है। मैं तुझको नहीं छोड़ूंगा, तुझको देख लूंगा मैं। तुझने मेरे साथ बहुत ही गलत किया है, तुझे मैं देखूंगा, किसी ना किसी दिन तेरी ऐसी बैंड बजाऊंगा। दोस्तों यहाँ पर फ्रैंकलिन का दोस्त लेमोर उस बाइक को और उसके अंदर जो भी माल था उसको लेकर भाग गया। और यहाँ पर हमारा मिशन भी हो चुका है पास। तो यार आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा ही अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। ऐसी ही धमाकेदार GTA 5 की और भी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।